Hello friends, welcome back to my channel again. आज की इस वीडियो में हम एक रेसिपी शेयर करने जा रहे हैं जो कि बिल्कुल ही डिफरेंट है और weightwatchers के लिए बिल्कुल परफेक्ट है। सो आइए स्टार्ट करते हैं। आइए सबसे पहले इंग्रेडिएंट्स देखते हैं क्या क्या चाहिए। साढ़े तीन सौ ग्राम paneer, cottage cheese, one small cabbage, Pattagobhi, एक मीडियम साइज़ का प्याज, तीन से चार लहसुन के टुकड़े, garlic cloves, one sweet bell pepper, Shimla मिर्च येलो या ऑरेंज कलर का ही प्रेफरेबली। स्पाइसेस में हमें चाहिए half teaspoon of onion powder, half teaspoon of dried oregano leaves, half teaspoon of garlic powder, सूखी लाल मिर्च के flakes, chilli flakes, black salt and grounded black pepper, काली मिर्च एंड थोड़ा सा काला नमक स्वाद अनुसार, डेढ़ कप कैंड डाइस टमेटोज़, ये रोस्टेड हो या इटालियन स्पाइसेस के साथ हों, जैसा कि आप इस वीडियो में देख सकते हैं मैंने शो किया है। ये स्पेसिफिकली इस तरह के ही टमाटर यूज़ करने हैं, नहीं तो आप सैलड टमेटोज़ रोस्ट करके यूज़ कर सकते हैं। सबसे पहले हम पनीर को ग्रेट कर लेते हैं, कद्दूकश कर लीजिए पनीर को। फिर शिमला मिर्च को भी छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लीजिए इस तरह से। सिमिलरली हम प्याज को भी इसी तरीके से चॉप कर लेंगे, छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लेंगे और गार्लिक को भी हमने चॉप कर लेना है। चलिए देखते हैं Pattagobhi कैसे काटना है। बीच में से तीन हिस्सों में से काट के इसे हम बड़े-बड़े स्क्वायर शेप के टुकड़ों में काट लेंगे, कोर्स चॉप्ड। अब हाई हीट में एक पैन पे दो छोटे चम्मच टू टीस्पून ऑयल ऐड कर दें। तेल गरम हो गया तो उसमें प्याज ऐड कर दीजिए और फिर शिमला मिर्च भी ऐड कर दीजिए। तो एक से दो मिनट के लिए हाई हीट पे ही चम्मच चलाते हुए भून लीजिए। प्याज और शिमला मिर्च को हमने ब्राउन नहीं करना, हल्का सा टेंडर होने तक पकाना है। अब जो हमने पनीर ग्रेट करके रखा था वो भी ऐड कर देंगे और इसे हाई हीट पे ही चम्मच चलाते हुए हम पकाएंगे जब तक पनीर थोड़ा सॉफ्ट ना हो जाए और स्लाइट ब्राउन कलर में ना हो जाए। तो अब देखिए पनीर हमारा पक चुका है। तो हम इसमें अब जो चॉप्ड गार्लिक थे, लहसुन, वो ऐड कर देंगे और एक मिनट के लिए थोड़ी देर और पकाएंगे। अब जो स्टोव है इसको हम मीडियम हीट पे कर देते हैं और टमाटर जो थे हमारे डाइस टमाटोज़ उसको ऐड कर दीजिए और साथ ही साथ हम सारे स्पाइसेस भी ऐड कर देंगे। Onion powder, oregano leaves, garlic powder, नमक और मिर्च, ये सबको इनमें मिक्स कर लीजिए। चिली फ्लेक्स थे जो सूखी लाल मिर्च के बीजे, वो भी ऐड कर दीजिए। अब इन सारे स्पाइसेस को अच्छे से मिक्स कर लीजिए। अब जो Pattagobhi हमने काट के रखी थी राइट अवे इसमें वो Pattagobhi भी हम एक लेयर बना के इसमें ऐड करके उसको अच्छे से मिक्स कर ले सबको और इसे हम कवर कर देंगे। कवर करके मीडियम हीट पे ही पंद्रह से बीस मिनट के लिए पकाएंगे।
जब तक वो Pattagobhi थोड़ी टेंडर ना हो जाए, हल्की हल्की ना अध अधपकी सी ना हो जाए। पंद्रह बीस मिनट बाद कवर हटा दीजिए and look at this, wow, हमें यही एक टेक्सचर चाहिए। मेक श्योर कि आप ओवर कुक ना कर दें इसे। अब हम इसे एक टॉप करेंगे with cheese, cheddar cheese, mozzarella cheese आप यूज़ कर सकते हैं या टेक्स मैक्स। ये चीज़ को स्प्रेड करके अब हम इसे मेल्ट होने तक कवर करके फिर से पकाएंगे, वही मीडियम हीट पे। हाँ, ये तो कवर हटा के देखते हैं। देखिए हमारी चीज़ बिल्कुल मेल्ट हो चुकी है। अब हम इसे कवर हटा के एक मिनट के लिए हाई हीट पे ही थोड़ा सा पकाएंगे ताकि जो ऊपर वाटरी बबल है वो हल्के से सूख जाए, but at the same time हमने मेक श्योर करना है कि वो बिल्कुल ड्राई आउट भी ना हो जाए। सो फाइनली अब हमने हीट को बंद कर दिया है और इसे हम गार्निश कर देंगे धनिया पत्ती और ड्राइड ऑरिगेनो लीव्स से, और बस फिर सर्व कीजिए। इसे सिर्फ ऐसे ही प्लेन खा सकते हैं या सैंडविचेस के साथ। ज़रूर ट्राई करिए इस डिश को अपने घर पे। मेरे बच्चों ने भी बहुत लाइक किया था। I hope कि आप भी सब लाइक करेंगे। If you really like my recipes please like and share. Thank you so much for watching.